जेहिं दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हमले कर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्तुपुन कॉश्चन आंसर हिंदी साहित तिकी तो वीडियो को पूरा वस्त देखना है यह अपना प्रैक्टिस सेट पारवा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करने प्याल आइकन दबाएं और पर क्लिक करने ताकि वीडियो की जानकारी सबसे पहले अब कहां तक पहुचे जाताष जाता वीडियो को सेयर करना है और वीडियो को लाइक करना न भूलें तो चले स्टार्ट करते हैं आज के अपना एक कि यह पंती है सूरसागर भिरमरगीत या रसकलस या उद्धाव सतक आंसर बनता है कमेंट में आंसर आप जरू बताएं क्या होगा इसका सही आंसर तो आपका यहांपर जो सही आंसर है आज का फ़र्ष्ट कॉस्चन है विकल्ब नंबर आपका D उद्धाव सतक आपका सही आं इस सब्द का सबसे पहले प्रियोग क्या है भै किसने किया इस आपके लिए यहाँ पर बताना है question number है अपने यहाँ पर दो और दो का जो सही answer है भै क्या है तो दो का यहाँ पर जो आपका right answer है भै विकल्प number C आनि की french row है विकल्प number C आपका सही answer यहाँ पर है विकल्प number C बिल्कुल सही right answer अंगला question यह रहा संकर से द्वारा लिखित नाटक नहीं है देखें नहीं पूँचा है आपसे नहीं है तो कौन सा नहीं है यह आपके लिए बताना है तो बताई संकर से द्वारा लिखित नाटक नहीं है तो question number 3 का सही answer होगा क्या होगा? court marsal court marsal यानि की विकल्प number एक आपके हाँ पर सही answer है अंगला question है नई कहानी आंदूलन चलाने वाले लेखक नहीं है देखें नहीं पूँचा है आपसे ध्यान रखना है तो नई कहानी आंदूलन चलाने वाले लेखक नहीं है मोहन राकेस, राजेंद र्यादाव, कमलेस्वर, गंगा प्रसाद, विमल question number 4 का सही answer बताना है और D right answer है यानि की गंगा प्रसाद विमल आपका यहां पर सही answer है अंगला question क्या पूँचा गया है तो देखें पहला गिर्मिटिया उपन्यास के लेखक हैं तो इसके लेखक बताना है इसके लेखक कौन है, महत्वपूण question पूँचा क्या है, आपसे question number 5 और 5 का जो सही answer है आपका बहे, विकल्प नंबर क्या होगा, पहला गिर्मिटिया उपन्यास है और इसके जो लेखक है गिरी राज के सूर आपका विकल्प नंबर भी right answer यहाँ पर है, प्रवासी के गीद किसकी रचना है, महत्वपूण question है नांगर जुन, रामविला, सर्मा केदानात, अग्रवाल या नरेंद्र बर्मा, महत्वपूण question पूँचा क्या है और आपका यहाँ पर जो सही answer है question number 6 का, वह है आपका यहाँ पर right answer, क्या है right answer तो 6 का सही answer, विकल्प number D, आनिकी आपका नरेंद्र बर्मा right answer होगा अंगला question क्या पूँचा क्या है तुम मुझे प्रेम करो जैसे मचलियां लहरों से करती है पंती किसकी है यह पंती किसकी है यह आपके लिए बताने Austro7 का सही answer, तुम मुझे प्रेम करो जैसे मचलियां लहरों से करती है किसकी यह पंती है तो आपका सही answer होगा question number 7 का विकल्प number C यानकी समसिर बहादुर से है समसिर बहादुर से हैं इनकी एपन्ति है तो विकल्प नंबर C आपके यहां पर right answer है अंगला कॉष्टन यहाँ पर पूंचा है अनन्त बिस्तार का अटूट मोन मुझे भयभीत करता है किसकी पन्ति है ए कॉष्टन नंबर 8 का सही answer बताना है मतुपूर्ण कॉष्टन पूंचा गया है मावाली कहानी के रचनाकार कौन है उदय प्रकास सेखर जोसी मोहन राकिस कमलिस और एचार विकल कॉस्चन नमबर 9 है सभी लोग वीडियो को लाइक अबस्ते कर लें जोनों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं क्या है एक बार बीडियों को लाइक अबस्त कर लें और question number 9 का सही आंसर है मोहन राकिस मवाली कहानी के रचनाकार है मोहन राकिस अंगला question है गुल की बन्नो कहानी किसकी है गुल की बन्नो कहानी वताने question number 10 में सही आंसर क्या होगा अंगला question है प्रिया नील कंठी निबन्द किसका है देखे प्रिया नील कंठी क्या है ये निबन्द है क्या है निबन्द है तो किसका है ये आपके लिए बताना है कुवेरनात राय रामचन सुकल बालकृष्ण भट्टे हजारी परसाद दोबेदी कुवेरनात आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक जिन्हों ने बताया है उनका सही आंसर बसंत आ गया है निबन्द की निबन्दकार कौन है बसंत आ गया है क्या है ये एक निबन्द है और इसकी निबन्दकार कौन है तो यह आपके लिए यहाँ पर बताना है question number 12 में कौन है इसकी निवंदकार महत्तुपूर्ण question पूँचा गया है question number 12 और 12 का सही answer है आपका यहाँ पर विकल्प number C right answer हजारी फिरसाद दुबेदी अंगला question क्या है देखिए केसक वल्ली किस काप विकल्प पात्र है यह आपके लिए बताना है तो केसक वल्ली जो है किस काप विकल्प पात्र है यह आपके लिए बताना है तो आपका सही answer है question number 13 का विकल्प number D right answer है क्या है राइट आंसर असाध्य बीना आपका सही आंसर है सची पात्र किस का बिका है सची पात्र किस का बिका है आत्म हत्या की ब्रुद्ध या रसकला से अंधायोग विश्णू प्रिया तो question number 14 का सही आंसर है क्या है राइट आंसर 14 का सही आंसर होगा विश्णू प्रिया व आपका विकल्प नंबर D, सही आंसर है, अंगलय enे मन्दा किस उपन्यास का पात्र है, देखी मन्दा जो है ये उपन्यास का पात्र है, तो बहिए कौन सा उपन्यास है जिसके पात्र है मन्दा, तो मेला आचल राक दरवारी, या इधन या आबा, तो question number 15 का सही answer है, आपका विकल्प number C, आपका right answer है, बिल्कुल सही, जिन्होंने C बताया, उनका right answer है, बहुत बढ़िया, सभी लोग वीडियो को like बस्त करते जाएं, चैनल को subscribe भी करनें, जिन्होंने अभी तक नहीं किया है, question number 16 यहां पर पूँचा गया है, रंगनात किस उपन्यास का पातर है, रंगनात जो है, एक इस उपन्यास के पातर हैं, यह आपके लिए यहां पर बताना है, question number 16 का सही answer, question number 16 है, महत्तुपूण, question पूँचा गया है और आपका सही answer है, राग दर्बारी विकल्प number, एक आपका सही answer यहां पर है, तुलसी दास किस आलो चक का ग्रंथ है तुलसी दास किस आलो चक का ग्रंथ है माता प्रसाथ गुपते या राम बिलास सर्मा या राम सरुप चतुरवेदी नगेंदर कॉस्चन नमबर 17 का सही आंसर आपका जो यहां पर होगा 17 का राइट आंसर होगा यहां पर आपका विकल्प नमबर क्या है एक यानिकी माता प्रसाथ गुपते यह जो है आलू चाखे और इनका एक ग्रंते तुलसी दास अंगला कॉस्चन है क्या है बदी उज्चमान का उपन्यास है इनका उपन्याश बताना है नंग पनी का देश सूतर धार एक छुखे की मौत दिल एक सादा कागज यह आपके लिए बताना है question number 18 का सही answer क्या होगा भात्पूर्ण question पूशा गया है question number 18 18 का सही answer है एक चुहे की मौत यानिकी विकल्ब नमबर आपका C यहाँ पर सही answer है एक चुहे की मौत संजीव का उपन्या से कौन सा है question number 19 का सही answer बताने कौन सा इनका उपन्या से question number 19 का right answer क्या होगा समर से सूत्रधार नांगपनी का देश नदी के दीब question number 19 है right answer विकल नंबर आपका B आनकी सूत्रधार आपका यहां पर सही answer है सूत्रधार आपका सही answer बिल्कुल सही अंगला question है गड़े संकर विद्यारती किस पत्रिका के संपादक रही है देखिए कौन सी पत्रिका थी जिसके एक क्या रहे है संपादक रहे है कौन गड़े संकर विद्यारती समालोचक प्रताप या मतवाला या कभी बचन सुधा तो question number 20 का जो सही answer है आपका 20 का right answer विकल नमबर आपका B यान की प्रताप आपका यहाँ पर सही answer है अंगला question क्या पूँचा है गड़े का कोट किस की रचना है तो राजिस जो सी स्रंजाय या फणिसवनात रेनू अमरकान ते question number 21 का right answer बताना है 21 का right answer क्या होगा यहाँ पर महत्तपुन question पूँचा गया है और कॉमरेट का कोट जो किस की रचना है तो संजाय आपका right answer विकल नमबर आपका B सही answer बिलकुल सही अंगला question देख लेते हैं स्यामा सुपने के लिए का कौन है question number 22 का right answer बताना है तो स्यामा सुपने के लिए का कौन है तो स्यामा सुपने के लिए का के ठाकर जगमोहन से हैं आपका यहाँ पर सही answer है साध्धोनी का उच्चारण स्थान यहाँ पर बताना है यह जो साध्धोनी हैं आपकी इसका उच्छारण स्थान यहाँ पर कौन सा है बताइए तो दनता है या तालब है ओश्टा है या मूर्धन्य है तो आपका सही आंसर है विकल्प नमबर एक यानि की तालब भी आपका सही आंसर होगा अंगला कॉस्चन है जादूई अथातवाद की प्रितिष्ट आपक हैं तो कौस्चन नमबर 24 का राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा वहे क्या है बुईलो आपका यहाँ पर विकल्प नमबर एक डी राइट आंसर यहाँ पर है उत्तर सनरचनाबाद के मुख बिचारक है इसकी मुख बिचारक कौन है कौस्चन नमबर आपका 25 है 25 का सही आंसर बताईए उत्तर सनरचिनाबाद के मुख्य विचारक है तो question number 25 का सही answer है क्या होगा right answer तो आपका सही answer यहाँ पर है सस्यूर आपका है यहाँ पर सही answer विकल्ब नमबर एक आपका सही answer है अंगला question क्या पूँचा क्या है तो देख लेते हैं अपना अंगला question है पर्द कतानक किस भासा की रचिना है राजस्तानी ब्रिज अबदी बुंदेली तो question number 26 का सही answer होगा आपका यहाँ पर 26 का right answer बताना है right answer है आपका यहाँ पर विकल्ब नमबर क्या है right answer आपका सही answer B आनिकी ब्रिज आपका सही answer है अंगला question क्या है देखे उज्वल बरदान चेतना का स्वंदर यह जिसे सब कहती हैं तो यह जो है पंती किस सर्गसी है यह किस सर्गसी पंती है यह आपके लिए बताने स्रद्दा आसा लज्जा आनंद question No.27 का सही answer है आपका विकल्ब नमबर C आनिकी लज्जा राइट आनसर होगा अंगला question है कितना अनुभूती पून था बहचण का आलंगन किस रचना का कतन है कितना अनुभूती पून था बहचण का आलंगन यह जो है किस रचना का कतन है चंदरगुप्त इसकंदगुप काब्व का पृति पाद्ध विसाय क्या है तो इसका पृति पाद्ध विसाय बताना है क्वाश्चन number 39 में राइट आंसर क्या हुगा आपका तो 39 का सही आंसर बता दीजे इसलाम दर्सन आपका सही आंसर है विकल्ट नंबर आपका C right answer यहाँ पर है व्यों केस दर्वेश के लेख़प कौन है महत्वपून कौस्चन पूचा गया है व्यों केस दर्वेश और कौस्चन नमबर 30 का जो सही आंसर है आपका यहाँ पर बैहे right answer क्या है S.P.L. या रुद्र का C.A. या विसुनातर पार्थी हजारी पर साथ दुबेदी सही आंसर है कौस्चन नमबर 30 का विकल्प नमबर आपका यहाँ पर C आनिकी विसुनातर पार्थी आपका right answer है किस कभी का समाविश चौथा सब तक में क्या गया है संभूनास नहें तद वह पत्रिका का प्रकासन इस्थान है तो इसका प्रकासन इस्थान बताना है इस पत्रिका का कौन सही लखनव है बोपाल है कानपुर है इलाहबाद है Question number 32 का सही आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह है विकल्प नमबर 1 यानि की लखनव लखनव जो की क्या है उत्तर प्रिदेश की राजधानी अंगला कॉस्चन है क्या है विश्व भारती पत्रिका का संपादक है तो विश्व भारती पत्रिका के संपादक है तो कौन है बालकिष्ण भट्टे प्रेम चंद्र बाबु हरिस्चंद्र हजारी प्रसाद दोबेदी question number 33 33 का right answer यहां पर बता दीजे महत्तपुन question पूशा गया है हजारी पर साथ दुबेदी आपका सही answer यहां पर है भावों की तीर थ्यात्रा की रचनाकार कौन है भावों की तीर थ्यात्रा की जो रचनाकार है विश्णू प्रभाकर, स्योपूजन सहाई महादेवी बर्मा, निर्मल बर्मा question number 34 34 का सही answer है कौन है भिश्णू प्रभाकर भिश्णू प्रभाकर आपका सही answer है मैंने इस मिर्ती के दीप जलाए किसकी रचना है question number 35 मैंने इस मिर्ती के दीप जलाए यह जो रचना है यह रचना किसकी है महादेई बर्मा या रामनाथ सुमन धर्मबीर भारती सिव पूजन सहाई Q35 विकल्प नमबर B आनिकी रामनाथ सुमन आपका राइट आंसर है बन तुलसी की गंद की रचिनाकार है बन तुलसी की गंद की रचिनाकार फणिस्वानाथ रेनू Q36 से चार विकल्प भी देगा है महत्तुपून कॉस्चन है आपका और विकल्प नमबर एक राइट आंसर है फणिस्वानाथ नियनू आपका राइट आंसर है अंगले कॉस्चन है उत्तर योगी स्री अरविंद की रचिना विधा है कौन सी है यात्रा विर्तान थे आत्मकता है संस्मुनण है जीवनी है तो 37 का सही आंसर आपका जो होगा 37 का राइट आंसर होगा विकल्प नमबर आपका यहाँ पर D यानिकी जीवनी जीवनी राइट आंसर है एक कंठ विस्पाई की विधा है जीवनी है, गीती नाठ है, संस्मुन है, रीखा चित्र है, महत्पुन कॉस्चन है यह आपका, तो इसका जो सही आंसर है, एक कंठ विस्पाई की विधा है, तो 38 का सही आंसर आपका यहाँ पर जो हो कब है, गीती नाठ यानि की विकल्प नंबर आपका भी यहाँ पर सही आं वाल, कॉस्चिन नमबर 49 का सही आंसर बताना है तो धर्म बीर भारती आपका यहां पर सही आंसर है, सिवाजी का पत्र किसे की लंबी कवीता है, कॉस्चिन नमबर 40 का सही आंसर बताना है, सिवाजी का पत्र, सिवाजी का पत्र किसे की लंबी कवीता है, तो आपका सही आंसर ह का विकल नमबर आपका डी राइट आंसर है निराला निराला आपका यहां पर सही आंसर है बिलकुल सही अंगले कॉस्चन क्या है अंगले कॉस्चन आच्रण की सब बता का एहदेश ही निराला है यह कथन किसका है आच्रण की सब बता का एहदेश ही निराला है यह जो कथन है सुकली जी का है बाल कृष्ण भट्ट जी का है सरदार पूर्ण सेह जी का है या पिरताप नारण मिसर जी का है तो question number 41 का सही आंसर बताना है तो सरदार पूर्ण सेह का यह जो है क्या है कथन है अंगला question है नाम सौंदरे से कवीता की आयू बढ़ती है नाद यहाँ पर नाद लिखा है नाद सौंदरे से कवीता की आयू बढ़ती है किसने कहा है महावीर परसाद दुबेदी रामबलास सर्मा बाल कृष्ण भट्ट रामचंद सुकल है नामसर बताना है तो 42 का सही आंसर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है रामचंद सुकल आपका सही आंसर है अंगला question क्या है देखें अंगला question है मुक्त करो नारी को मानाओ किस कवी की पनती है निराला पंत प्रसाद महादेव बर्मा तो आपका 43 का जो सही आंसर है 43 का सही आंसर बताना है तो आपका सही आंसर यहाँ पर होगा विकल्ब नमबर एक यानिकी पंत जी की पनती है अंगला question है जोई लाई रकत के लेई किस कवी की पनती है तुलसी मीरा जायसी कभीर तो 44 का सही आंसर आपका यहाँ पर है विकल्ब नमबर सी आनिकी जायसी answer बहुत बढ़ी है right answer है अंगले question है अभी गती कच्चु कहत ना आबे किसकी पंती है अभी गती कच्चु कहत ना आबे यह जो पंती है कबीर की है रहीम की है या रियादास या सूर्दास तो यहां पर 45 का सही answer बताना है और डी right answer है और थी राइट answer है सूर आपका है सही आंसर है अंगले question क्या पूंचा गया है question number आपका 46 यहाँ पर पूंचा गया है बरवया नाई कवेद रचना किस भासा में है यह भासा में बताना है यानि की कौन सी भासा में यह रचना है आपके लिए बताना है अबदी में पिंगल में बोजपरी में खड़ी बोली में तो आपका 46 का जो सही आंसर है बहें 46 का विकल्प नंबर एक यानि की अबदी आपका सही आंसर है बिलकुल सही अंगद का पाउं का लेकप कौन है अंगद का पाउं धर्म बीर भारती सरद जोसी हरी संकर परसाई स्री लाल सुकल तो कौस्चन नंबर 47 का जो सही आंसर है महत्वण कौस्चन पूशा गया है अंगद का पाउं के लेकप कौन है 47 का राइट आंसर है स्री लाल सुकल आपका सही आंसर है कौन सी महिला कताकार हिंदी की नहीं है देखिए कथाकार नहीं है तो कौन सी महिला हिंदी की कथाकार नहीं है तो यहाँ पर चार विकल्प आपके लिए देख रहे हैं तो बताए कौन नहीं है महा सोईता देवी कौन नहीं है महा सोईता देवी आनी की विकल्प नंबर D आपके हैं आपर सही आंसर है काली चरण किस और पन्यास के पात्र नहीं है स्वारी पात्र हैं पूँचा है आपसे मेला आचल गोदान जूटा सत्याक पत्र तो 49 का सही आंसर है मेला आचल मेला आचल आपका राइट आंसर है बिल्कुल सही विकल्प नमबर 1 आपका राइट आंसर है कनके बीच लिखे गए पत्र का संग्रा है आपके लिए बताना है तो इस परकार अपनी यहाँ पर महत्वपुण ने तो क्याहस लगा इस वीडो कमेंट में आपके लिए बताना है यहाँ पर अपनी जो हैं 50 question complete हुए इसी प्रकार अपने बहुत सारी question आने वाले हैं तो वीडियो को सभी लोग like कर लें और जो चैनल पर पहली बार आए हैं तो बहुत चैनल को subscribe वस्त कर लें बेल आइकन दबाएं ओल पर क्लिक करें ताकि ओल वीडियो की जानकारी आप कहां तक पहुंचे जादा से जादा वीडियो को share करना है ताकि अनलूग वीडियो देख सकें और वीडियो को like करना ना भूलें तो आज की वीडियो में बस इतना ही सभी के लिए बहुत बहुत ध एंग